दोस्तों, कहीं ऐसे सेंटेंस होते हैं, कहीं ऐसी बातें होती हैं जो हमें कभी किसी से नहीं कहने चाहिए। उनका कहना हमारे जीवन के लिए और दूसरे के जीवन के लिए घातक है, हमारी इज्जत को कम करता है, हमें नुकसान पहुंचाता है। आज मैं कुछ ऐसे सेंटेंसेस, ऐसी बातें आपको बताऊंगा, उनको कभी भी किसी से मत बोलना। पहली बात, तुम जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकते। हर इंसान जिंदगी में कुछ ना कुछ कर ही लेगा और एम्बेरस हो गए आप, खुशियां उसकी होंगी, एम्बेरस हो गए आप। वो आपकी तरफ देखेगा, तुमने कहा था ना मैं कुछ नहीं कर सकता। चाहे आप उस इंसान का भला भी चाहते हो तो भी ये बात आपकी पूरी जिंदगी उस इंसान के दिल में घर कर जाएगी और वो इंसान कभी भी आपकी बहुत अच्छे से इज्जत नहीं कर पाएगा, बिना किसी कारण के, सिर्फ आपके कुछ शब्दों की वजह से। तुम तो पराया धन हो, किसी और के घर की लक्ष्मी हो, तुम्हें तो एक दिन चले ही जाना है। एक आपने बच्चा पैदा किया है, उस बच्चे ने तो अपने आप को पैदा नहीं करवाया ना, आपने ही कुछ ऐसे कर्म किए होंगे जो वो बच्ची पैदा हुई है। क्यों उसको पैदा होते ही सुनाना चालू कर दे तो तू किसी और की अमानत है? किसकी अमानत है वो? आप दो लोगों ने मिलकर प्यार मोहब्बत करके उसको पैदा किया है तो आपकी अमानत हुई ना, जब तक वो बड़ी नहीं हो जाती। और जब बड़ी हो जाएगी, मैच्योर हो जाएगी, तो वो अपनी खुद की अमानत है। आपकी ऐसी एक एक बात उस बच्ची को बहुत ज्यादा चुभ रही है और वो जिंदगी भर ध्यान रखेगी, जिंदगी भर इनसिक्योर रहेगी, कॉन्शियस रहेगी। उसको पढ़ाओगे भी, लिखाओगे भी, खुश भी रखोगे, लेकिन ऐसी बातें बोल बोल के अपने खिलाफ कर लोगे, कॉन्शियस बना दोगे अपनी बच्ची को। आज के जमाने में प्लीज ये सब बातें करना बंद कर दो। जब तक आप अपनी बच्ची को पढ़ाते लिखाते हो वो आपकी अमानत है, क्योंकि आपने उसको पैदा किया है। उसके बाद जब वो कमाने लग जाएगी वो अपनी अमानत है, उसके अपने डिसीजन है, अपनी लाइफ है, वो जो मर्जी करे, आपके साथ रहे, किसी और के साथ रहे, शादी करे ना करे। तो कोई भी इंसान किसी की भी अमानत आज की डेट में नहीं है। दोस्तों, एक सेंटेंस है, मैं कभी भी ये चीज नहीं करूंगा। अक्सर ये लोग बोल देते हैं और बोलना जायज भी होता है, लेकिन मैं पर्सनली बिलीव करता हूं कि ये सेंटेंस नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि हमारी लाइफ ना, हमारा फेट जो होता है, हमारी किस्मत होती है, बड़ी खराब होती है। वो हमारे ऐसे सेंटेंसेस को पिक कर लेती है और फिर हमें मजबूर कर देती है वो चीज करने पे। और फिर जब हमें वो काम करना पड़ता है, हम बहुत एम्बेरस होते हैं। आपको कोई चीज नहीं करनी, आपने डिसीजन लिया है कि मुझे कभी नौकरी नहीं करनी, बस बिजनेस करना है, अपने अंदर रखो, अंदर से स्ट्रांग बन जाओ, एक डिटर्मिनेशन लो मेहनत करने का, लेकिन दुनिया में मत गाओ कि मैं कभी भी ये काम तो नहीं करूंगा। आपको शादी नहीं करनी, बचपन में आपने डिसाइड कर लिया मुझे शादी नहीं करनी, दुनिया के सामने मत गाओ कि मैं तो ब्रह्मचारी रहूंगा, ब्रह्मचारिणी रहूंगी, मत गाओ, अपना डिसीजन है। जब मैच्योर हो जाओगे, हो सकता है आपका दिमाग चेंज हो जाए, कोई अच्छा इंसान मिल जाए, कुछ भी हो जाए, उस समय आप एम्बेरस होगे। तो इस तरीके से ऐसा सेंटेंस जो होता है ना कि मैं जिंदगी में कभी भी ये चीज नहीं करूंगा, वो आपके अपने लिए होता है, अपने आप को स्ट्रांग बनाने के लिए होता है। दूसरों के सामने ऐसी चीजें मत बोलो।
लाइफ को गेम खेलने पे मजबूर मत करो। अगर तुम्हारे प्यार में ना ही पड़ा होता तो ही अच्छा था। तुमसे रिश्ता करके तो मेरा जीवन बर्बाद हो गया, तुम्हारे बिना ही मैं ज्यादा खुश था। बड़ी लड़ाइयां हो जाती हैं कई बार पार्टनर से और लोग ऐसी बातें बोल देते हैं, लेकिन ऐसी बातें ना बहुत ज्यादा चुभ जाती हैं, रिश्ते में एक गांठ मार देती हैं और वो आसानी से निकलती नहीं। जहां शब्द आ गया ना तुम्हारे बिना, वहां दूसरे इंसान को लगता है कि प्यार नहीं है, मजबूरी है, अंदर की बात निकल के बाहर आ रही है। कभी भी ऐसी बात अपने पार्टनर से बिल्कुल भी ना कहें। इसी के साथ अगली बात आती है, अगर तुमने यह नहीं किया मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, अगर तुमने मेरी ये बात नहीं मानी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, अगर तुमने सरकारी जॉब नहीं की तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगी, अगर तुमने अपनी जॉब नहीं छोड़ी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। ये जो छोड़ दूंगा वाला एंगल है ना, कंडीशन वाला, ये एक प्रूफ है कि आप उस इंसान से सच्चा प्यार नहीं करते, क्योंकि सच्चे प्यार में छोड़ने का ऑप्शन ही नहीं होता। मोटिवेट तो कर सकते हो, पुश तो कर सकते हो, कंडीशन नहीं रख सकते। अगर आपने कंडीशन रख दी, उस इंसान को समझ में आ जाएगा ये इंसान मुझसे प्यार नहीं करता, उस कंडीशन से ज्यादा प्यार करता है। मेरा जॉब ना करना इसके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरा पैसा इसके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरी सरकारी जॉब इसके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सीधी सीधी बात है जज करने की। मैं तो खुद कह रहा हूं जज करो। अगर आपका पार्टनर कंडीशन रख रहा है आपके प्यार पे, आपकी शादी पे, जज करो उस इंसान को। तुम्हें मेरा कल्चर अपनाना पड़ेगा, मेरा धर्म अपनाना पड़ेगा, मेरे जीने का तरीका अपनाना पड़ेगा, तब शादी करूंगा। नहीं, बिल्कुल भी ऐसे इंसान से शादी मत करना। आज डिप्रेशन झेल लो, आज दुख झेल लो, मैं खुद कह रहा हूं। तो दोस्तों कभी भी कंडीशन वाली स्टेटमेंट्स अपने पार्टनर को जिससे आप प्यार करते हो बिल्कुल भी मत बोलना। दोस्तों अगली बात जो है उसके पीछे मेरे को बहुत सारे मैसेजेस आते हैं बच्चों के। वो कहते हैं मैं सुसाइड कर लूंगा क्योंकि मेरे माँ बाप ही कह रहे हैं कि तुम्हारा जीवन बेकार है, इससे अच्छा तो तुम पैदा ही ना होते या पैदा होते ही मर जाते, तुम हमारे लिए मरे समान हो। इस टाइप की बातें माँ बापों को अपने बच्चों से कितना ही गुस्सा हो नहीं कहनी चाहिए। कई बच्चे बहुत इमोशनल होते हैं, वल्नरेबल होते हैं, किसी का जीवन बेकार नहीं होता। और ये जो मरने की, सुसाइड वाली, जान देने की बात होती है ना, बड़ी सोच समझ के बोला करो। क्या पता कब कौन आपकी बात बिल्कुल दिल पे ले ले और उस मोमेंट में कोई गलत काम कर जाए, पूरी जिंदगी रिग्रेट करते रहोगे। अगली बात है, कोई आपके बच्चे का, आपके भाई या बहन का, आपके पति या पत्नी का बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ का इवेंट है, कोई एग्जाम है, कभी भी उनको यह मत कहना कि अगर तुम फेल हो गए तो मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना।
अगर तुम इस चीज़ को नहीं कर पाए तो मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। पहली बात तो वो इंसान इतने प्रेशर में आ जाएगा कि परफॉर्म नहीं कर पाएगा, मेहनत नहीं कर पाएगा, कंटिन्यूसली आपकी बातें उनको सताती रहेंगी। दूसरी बात, अगर वो फेल हो गए तो हो सकता है वो कभी आपको अपनी शक्ल ही ना दिखाए, छोड़ के भाग जाएं, सुसाइड कर लें। कभी भी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल मत करना। मोटिवेट करो, समझाओ, गुस्सा भी करो, तो भी आपके बच्चे को या उस इंसान को ये पता होना चाहिए कि मैं फेल हो गया, मेरे लिए ये खड़े हैं, मैं इनके पास वापस आ सकता हूं।